हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम bihar के टुडे ब्रेकिंग न्यूज 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप bihar के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बीपीएससी सड़सठवीं परीक्षा रद्द, पेपर आउट होने के बाद आयोग ने लिया फैसला। जी हां, bihar लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी ने रविवार को हुई सड़सठवीं संयुक्त परीक्षा को रद्द कर दिया है। इसकी अधिसूचना जारी कर दिया गया है। परीक्षा के एक घंटे पहले प्रश्न पत्र वायरल हो गया था। आयोग स्तर में जांच कराया गया। इसके बाद आयोग के अध्यक्ष ने परीक्षा को तत्काल प्रभाव से रद्द कर दिया है। साथ ही साथ पूरे मामले की जांच साइबर सेल के डीजीपी bihar से जांच करने का अनुरोध किया गया है। इस मामले की जानकारी आयोग के संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने दी है। अगली बड़ी खबर, 11-12 मई को bihar पहुंचेगा आसानी, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट, जानिए किन जिलों में होगा असर। जी हां, चक्रवर्ती तूफान आसानी के 11 और 12 मई को bihar पहुंचने की संभावना है, जिसका असर अगले 60 घंटे में देखने को मिल सकता है। अगले 24 घंटे में तूफान के और तेज होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। इसका असर bihar के कई जिलों में देखने को मिलेगा, खासकर bihar के पूर्वी जिलों में इसका खासा असर हो सकता है। चक्रवर्ती तूफान आसानी के कारण नेपाल से सटे 13 जिलों में हल्की बारिश के साथ वज्रपात की आशंका जताई गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक यह तूफान उत्तर पश्चिम दिशा में 16 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से आगे बढ़ रहा है। bihar के पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, बांका में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। बड़ी खबर, पटना में 5 सहित bihar में मिले 10 नए संक्रमित, फिलहाल नहीं बढ़ाई जाएगी बेड संख्या, 38 पर पहुंची एक्टिव मरीजों की संख्या। जी हां, bihar में पिछले 24 घंटे में 10 नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। पटना में सर्वाधिक 5, भागलपुर व किशनगंज में 2-2 एवं जमुई में एक नया संक्रमित मरीज मिला है। पिछले 24 घंटे में राज्य में एक लाख चार हजार आठ सौ पैंतालीस सैंपल की कोरोना जांच की गई। कोरोना संक्रमण दर शून्य रहा। राज्य में कोरोना संक्रमित सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर इक्यावन हो गई है। इनमें सर्वाधिक 38 सक्रिय मरीज पटना में इलाजरत है। पिछले 24 घंटे में राज्य में 4 कोरोना संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ भी हुए हैं। बड़ी खबर, अब सड़कों पर नहीं चला पाएंगे लहरिया कट बाइक, एनएचएसएच पर स्पीड गन के साथ तैनात रहेंगे अधिकारी, लगेगा जुर्माना। जी हां, bihar के रोड पर लहरिया कट बाइक चलाने वालों की नकल कैसे जाएगी। परिवहन विभाग लहरिया कट बाइक चलाने वालों के धरपकड़ के लिए विशेष मोबाइल टीम का गठन करेगा। विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है और जल्द यह टीम पटना सहित पूरे राज्य में काम करने लगेगी। अधिकारियों के अनुसार हाल ही के समीक्षा क्रम में पाया गया कि राज्य में हो रही सड़क दुर्घटनाओं में एक कारण लहरिया कट बाइक पे चलाना है। इसकी जद में आकर कई लोग अपना संतुलन खो देते हैं और हादसों के शिकार हो जाते हैं। ऐसे चालकों पर जुर्माना लगाने और पकड़ने के लिए जिलों में स्पेशल मोबाइल टीम गठित की जाएगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर जिलों को इस बाबत आवश्यक निर्देश दिया गया है। अगली बड़ी खबर, bihar में शुरू होगी सातवें चरण का शिक्षक बहाली। प्राथमिक स्कूलों में पचास हजार से ज्यादा पद है खाली। जी हाँ, bihar के प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक नियोजन प्रक्रिया को लेकर राज्य सरकार ने बड़ा फैसला किया है। अब प्राथमिक स्कूलों में छठे चरण के शिक्षक नियोजन प्रक्रिया नहीं होगी। इन स्कूलों में आधे से ज्यादा पद खाली रह गए हैं, लेकिन बड़ी संख्या में नियोजन इकाइयों में एक बार फिर भी काउंसलिंग नहीं हुई है। अलग अलग कारणों से योग्य अभ्यर्थियों का चयन का अवसर नहीं मिला है, पर इसके बावजूद शिक्षा विभाग ने लंबे समय से चल रहे इस चरण को आगे नहीं बढ़ाने का फैसला किया है। विभाग ने छठे चरण के प्रारंभिक नियोजन को खत्म करने का फैसला लेते हुए इस चरण की बची हुई और इस दौरान बचे नए रिक्तियों के आधार पर सातवें चरण की बहाली की तैयारी भी आरंभ कर दी है। अगली बड़ी खबर, bihar के तीन सौ उन्यासी माध्यमिक विद्यालयों में स्थापित होंगे दो दो स्मार्ट क्लास, कंप्यूटर और प्रोजेक्टर से होगी पढ़ाई। जी हाँ, राज्य सरकार ने सरकारी विद्यालयों में भी प्रतिष्ठित निजी स्कूलों की तरह ही आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध कराने की दिशा में कदम बढ़ा दिया है। उन्नयन bihar प्रोजेक्ट के तहत तेईस सौ उन्यासी माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में इस साल दो दो स्मार्ट क्लास स्थापित किए जाएंगे। इनके लिए बिजली की निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित की जाएगी। अगले साल 30 जून तक सभी माध्यमिक विद्यालयों में स्मार्ट क्लास प्रोजेक्ट को पूरा किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, सेना बहाली नहीं होने से नाराज अभ्यर्थी सड़क पर उतरे, एनएच और रेलवे ट्रैक को किया जाम। जी हाँ, बड़ी खबर सुपौल से है, जहां त्रिवेणीगंज में आर्मी बहाली की मांगों को लेकर कल नौजवान अभ्यर्थी सड़क पर उतर गए और पिपरा त्रिवेणीगंज सड़क मार्ग एनएच तीन सौ सत्ताईस ए को जाम कर यातायात बाधित कर दिया। आर्मी बहाली अभ्यर्थी इस दौरान केंद्र सरकार के विरोध में जमकर नारेबाजी करते नजर आए। वहीं दूसरी तरफ सिवान में भी दो साल से आर्मी बहाली नहीं होने को लेकर मैरवा रेलवे स्टेशन के रेलवे ट्रैक को आर्मी के अभ्यर्थियों ने जाम कर दिया। अभ्यर्थियों का कहना है कि आर्मी की परीक्षा जल्द ली जाए और भर्ती भी जल्द कराया जाए, एयरफोर्स बहाली का रिजल्ट भी जारी किया जाए, आर्मी बहाली की उम्र में दो साल की छूट दी जाए। अभ्यर्थियों का ये भी कहना है कि हम लोगों को 8 मार्च 2021 को फिजिकल मेडिकल दिए हैं, जिनका परीक्षा 30 दिनों के अंदर ही होना था, लेकिन आज 15 महीने से अधिक हो गया पर परीक्षा नहीं लिया जा रहा है। वहीं दो सालों से वैकेंसी भी नहीं आया है। अगली बड़ी खबर, सिमुलतला विद्यालय में इस बार ग्यारहवीं में भी होगा एडमिशन, उनसठ सीट पर होगा एडमिशन, इंटरव्यू या एंट्रेंस टेस्ट के आधार पर लिया जा सकता है नामांकन। जी हाँ, ग्यारहवीं में एडमिशन कराने की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए अच्छी खबर है। इस बार सिमुलतला आवासीय विद्यालय में छठी के साथ ग्यारहवीं में भी एडमिशन होगा। उनसठ सीटों पर एडमिशन होगा। शिक्षा विभाग बहुत जल्द उसके एडमिशन की प्रक्रिया घोषणा करेगा। फिलहाल विभाग में इस पर मंथन जारी है। विभाग के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक एंट्रेंस टेस्ट मैट्रिक अंक के आधार पर या फिर biharbord के जिला टॉपर का सीधा इंटरव्यू के आधार पर इसमें एडमिशन लिया जा सकता है। अभी फिलहाल इस पर कुछ भी स्पष्ट नहीं हुआ है।
इस बार सिमुलतला आवासीय विद्यालय के कार्यकारिणी की बैठक में यह निर्णय लिया गया था। अगली बड़ी खबर, bihar में अलग अलग श्रेणियों में बांटे जाएँगे पुल, रखरखाव के लिए सरकार ने तैयार की नीति, नीतीश राज में बने हैं इतने ब्रिज। जी हाँ, राज्य के पुल पुलियों के बेहतर रखरखाव की नीति बनकर तैयार हो गई है। bihar राज्य पुल निर्माण निगम की ओर से तैयार की गई इस नीति को जल्द ही राज्य कैबिनेट में ले जाया जाएगा। ब्रिज मेंटेनेंस पॉलिसी के आधार पर bihar के पुलों का हेल्थ कार्ड तैयार होगा। बड़े, मध्यम और छोटे श्रेणी में अलग अलग बांट कर पुलों का रखरखाव किया जाएगा ताकि कोई भी पुल समय से पहले क्षतिग्रस्त ना हो। पुलों के रखरखाव की नीति तैयार करने वाला bihar देश का पहला राज्य है। अगली बड़ी खबर, राज्य में मई से सितंबर के बीच गेहूँ के बदले लोगों को मिलेगा केवल चावल। जी हाँ, खुले बाजार में गेहूँ न्यूनतम समर्थन मूल्य से अधिक पर बिक रहा है। किसान सरकारी एजेंसियों को गेहूँ बेचने के बदले आम कारोबारियों और बड़े कॉरपोरेट को अधिक दाम पर बेच रहे हैं। इसका सीधा असर सरकार द्वारा की जा रही खरीदारी पर पड़ा है। इसको देखते हुए सरकार ने इस रबी सीजन के लिए न केवल गेहूँ खरीद के अपने लक्ष्य को कम किया है, बल्कि पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मई से सितंबर के बीच लोगों के केवल चावल ही देने का निर्णय लिया है। राज्य के लिए निर्धारित गेहूँ चावल के कोटे को संशोधित कर दिया गया है। आप लोगों को इस योजना के तहत केवल चावल ही मिलेगा। पहले bihar के लिए एक दशमलव सात लाख टन गेहूँ और दो दशमलव छह लाख टन चावल का आवंटन किया गया था, जिसे बाद में बदलकर चार दशमलव तीन लाख टन चावल कर दिया गया है। दरअसल गेहूँ की कीमत बढ़ने के पीछे रूस और यूक्रेन युद्ध और फरवरी मार्च में तापमान जरूरत से अधिक बढ़ने के कारण कम पैदावार बड़ा कारण है। रूस और यूक्रेन दोनों ही गेहूँ के बड़े निर्यातक देश हैं, लेकिन युद्ध की वजह से इन देशों में भारत में गेहूँ आयात नहीं हो पा रहा है। वहीं अधिक तापमान के कारण भी गेहूँ का उत्पादन कम हुआ है। पिछले साल की तुलना में रबी के इस सीजन में गेहूँ के पैदावार में पंद्रह से बीस फीसदी की कमी आई है। अगली बड़ी खबर, bihar के पर्यटन स्थलों पर यात्रियों की सुविधा के लिए बनाई जाएगी कमेटी, जानिए कौन होंगे सदस्य। जी हाँ, राज्य में पर्यटकों की संख्या में हर साल बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में पर्यटन क्षेत्रों की निगरानी भी बढ़ाई गई है ताकि पर्यटन विभाग की संपत्ति को सुरक्षित रखा जा सके। विभागीय मंत्री ने इसके बाद यह निर्णय लिया है कि सभी पर्यटन स्थलों पर एक बीस सदस्यीय कमेटी का गठन किया जाएगा, जिसके अध्यक्ष एडीएम और एसडीओ रहेंगे। साथ ही मंत्री दो अन्य लोगों को भी नामित कर पाएँगे। इसके साथ ही विधायक, पार्षद सहित अन्य लोगों को कमेटी का सदस्य बनाया जाएगा। इसको लेकर जिलों में विभाग की ओर से दिशा निर्देश भेज दिया गया है। पर्यटन विभाग की ओर से राज्य भर में कई जगहों पर विवाह भवन, हवन कुंड, घाट, पर्यटक भवन, पाथवे, रोपवे, लाइटिंग, फाउंटेन सहित अन्य योजनाओं का अंजाम तक पहुंचाया गया है। इन सभी जगहों की सुरक्षा और उनके विस्तार को लेकर कमेटी काम करेगी। साथ ही पर्यटकों के लिए उस जगह पर क्या बेहतर किया जा सकता है।
अगली बड़ी खबर, bihar के आठ बीएड कॉलेजों में नामांकन पर लगी रोक, नए सत्र में 800 सीटों की संख्या हो जाएगी कम। जी हाँ, bihar bihar यूनिवर्सिटी से संबंध आठ बीएड कॉलेजों में नए सत्र में नामांकन से राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद ने रोक लगा दी है। इसमें मुजफ्फरपुर के कई निजी कॉलेज शामिल है। एनसीटीई ने यह कार्रवाई कॉलेज की तरफ से निर्धारित समय पर परफॉर्मेंस अप्रूवल रिपोर्ट जमा नहीं करने के कारण की है। 27 अप्रैल को एनसीटीई की चौवनवीं बैठक हुई थी, जिसमें कॉलेज के नए सत्र से नामांकन पर रोक लगाने का निर्देश दिया गया है। जिन आठ कॉलेजों का नाम परफॉर्मेंस अप्रूवल रिपोर्ट नहीं भरने की सूची में शामिल है, यूनिवर्सिटी प्रशासन को अब इन कॉलेज को विश्वविद्यालय के पोर्टल से नाम हटा देना होगा। अगली बड़ी खबर, अब राज्य के सहकारी बैंक बेचेंगे जमीन रजिस्ट्रेशन के लिए ई स्टाम्प, सालाना होगा 30 करोड़ का मुनाफा। जी हाँ, bihar में अब जमीन या अन्य दस्तावेज के निबंधन के लिए जरूरी ई स्टाम्प राज्य के सहकारी बैंक बेचेंगे। राज्य सरकार ने stock holding company of India से स्टाम्प बिक्री की जिम्मेवारी लेकर सहकारी बैंक को दे दिया है। इन बैंकों ने अब तक दो तिहाई से ज्यादा निबंधन केंद्रों पर अपना काम शुरू कर दिया है। जल्द शेष पर भी स्टाम्प की बिक्री इन बैंकों के हाथ में होगी। फिलहाल स्टाम्प के खरीद स्टॉक होल्डिंग कंपनी की ही करेगी और लोगों में बेचने के लिए सहकारी बैंकों को देगी। बदले में कमीशन की राशि का बराबर बंटवारा भी दोनों संस्थाओं के बीच होगा। इससे लगभग 30 करोड़ का सालाना मुनाफा सहकारी बैंकों को होगा। अगली बड़ी खबर, गांधी सेतु के पूर्वी लेन पर 7 जून से शुरू होगा परिचालन, नितिन गडकरी और सीएम नीतीश कुमार करेंगे उद्घाटन। जी हाँ, bihar के लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। उत्तर bihar को दक्षिण bihar से जोड़ने वाले महात्मा गांधी सेतु के पूर्वी लेन पर जल्द ही परिचालन शुरू हो जाएगा। आने वाले 7 जून को केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गांधी सेतु के पूर्वी लेन का लोकार्पण करेंगे। इसके उद्घाटन के साथ ही गांधी सेतु के दोनों लेन से गाड़ियों का परिचालन भी शुरू हो जाएगा, जिससे उत्तर bihar और दक्षिण bihar के लोगों के लिए यात्रा सुगम हो जाएगी। साथ ही 7 जून को bihar के कई एनएच और पुलों का उद्घाटन और शिलान्यास भी होना है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बीपीएससी सरस्वती परीक्षा के पेपर आउट होने का सबसे बड़ा कारण क्या है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।